हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv Coaching Classes पर स्वागत है। class-12 Math NCERT में सेवन ए पॉइंट फोर्टीन मतलब समाकलन पढ़ा रहा हूं, जिसमें से कुछ पहले फार्मूले चर्चा कर लेते हैं। दो फार्मूले जिनका प्रयोग हम डायरेक्ट करेंगे। इस प्रश्नावली में डायरेक्ट ही हल करना होता है, ज्यादा लंबा चौड़ा डायरेक्ट हल करेंगे। देखिए, यदि ऐसा फॉर्मेट है ई के power x f x plus f dash x, मतलब इसका अवकलन यहां पर उपस्थित है, किसी एक का अवकलन उपस्थित है, तो सीधा आपको इसका आंसर लिखना है ई पावर एक्स एफ एक्स, है ना। जिसका अवकलन हो उसी को साथ में रख देना ई की पावर एक्स के साथ। मैंने क्या कहा, एफ एक्स का अवकलन है, मतलब दो में से एक ऐसा फलन हो कि एक का दूसरा अवकलित हो, अवकल गुणांक हो, अवकल गुणांक हो, मतलब एक को अवकलन करने से दूसरा प्राप्त हो रहा हो, समझ रहे हैं। तो जिसका अवकलन करना चाहते हैं जैसे एफ एक्स, तो डायरेक्ट एफ एक्स रख देंगे, चीजें क्लियर। दूसरा चीज एक्स एफ डैश एक्स है प्लस एफ एक्स है, मतलब एक्स के साथ एफ एक्स का अवकलन है, एक्स के साथ एफ एक्स का अवकलन है, तो इसका डायरेक्ट बिना कुछ किए एक्स एफ एक्स रख देंगे। समझ गए आप, फार्मूला समझ गए। अच्छा चलिए आप क्वेश्चन के माध्यम से समझोगे। पहले दो फार्मूले आप अच्छे से तैयार कर लो कि f x plus f dash x, e के पावर एक्स वाला देखें तो ई के पावर एक्स रखना और जिसका अवकलन है, जिसका अवकलन उसमें उपस्थित है उसको रख देंगे। दूसरा चीज एफ डैश एक्स है ना, अर्थात एफ एक्स का अवकलन है तो एक्स के साथ एफ एक्स, दोनों में एफ एक्स ही रखना है। बस ध्यान देना किसका अवकलन उसमें उपस्थित है। इतना यदि क्लियर कर लिए तो आप आसानी से कर पाओगे। तो पहला क्वेश्चन लेकर चलते हैं कि ई के पावर एक्स है, सेक एक्स है स्टूडेंट, फिर है one plus tan x, one plus tan x d x का मान, मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, मान ज्ञात करना है, ये क्वेश्चन है। इसको आसानी से कर लोगे, बहुत ही सिंपल तरीके से करोगे, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। ठीक, हल कर रहे हैं स्टूडेंट, क्या कर रहे हैं हल। देखिएगा आई बराबर कितना आपके पास, e power x sec x है और वन प्लस टेन एक्स है और डी एक्स है। एक काम करो, सेक एक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो कितना हो जाएगा, ई पावर एक्स हो गया, और मल्टीप्लाई करोगे तो सेक एक्स हो जाएगा और plus sec x into tan x. अब आप ही बताओ किसका अवकलन कौन है, किसका अवकलन कौन है। तो यहां पर एफ एक्स, क्योंकि एफ एक्स बराबर आपका यहां पर सेक एक्स है, क्यों? क्योंकि सेक एक्स का ही अवकलन sec x into tan x है। और चूंकि आप लोगों को पता है कि यदि e to the power x है और कोष्टक में एफ एक्स है, साथ में इसका एफ डैश एक्स भी उपस्थित है, ठीक है ना, डी एक्स है, इसका फार्मूला होता है ई पावर एक्स और एफ एक्स। तो इसका आंसर इसलिए स्टूडेंट I बराबर, इसलिए आई बराबर कितना हो जाएगा, डायरेक्ट करेंगे ना, आई बराबर कितना हो जाएगा, तो आई बराबर हो जाएगा ई के पावर एक्स और एफ एक्स का मान कितना है, सेक एक्स। बस आंसर हो गया, आंसर आ गया। सिंपल तरीके से कर सकते हो, कुछ भी कठिन नहीं है, है ना, क्योंकि ये मेथड ही है, मेथड ही स्टूडेंट, बस फार्मूला आपको पता होना चाहिए।
तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए एक क्वेश्चन है आपके पास, क्वेश्चन है e to the power x, ठीक, bracket tan inverse x plus one upon one plus x square d x का मान, का मान ज्ञात कीजिए, का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, चलिए तो अपन क्या मानते हैं, हल करते हैं स्टूडेंट, क्या करते हैं, हल। तो हल करेंगे इसको, तो हल करते हैं इसका। तो i बराबर कितना आपके पास, e की power x tan inverse x plus one upon one plus x square. अब इसमें देखो किसका अवकलन कौन सा है, तो यहाँ पर यदि मैं आपसे कह दूं कि एफ एक्स बराबर टेन इनवर्स एक्स, क्यों? क्योंकि टेन इनवर्स एक्स का अवकलन होता है one upon one plus x square, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पर आपका टेन इनवर्स एक्स का अवकलन one upon one plus x square. और जो स्टूडेंट ध्यान रखना है आपको, जो आपका यहाँ पर अवकलन होगा उसी का अपन आंसर रखेंगे। तो यहाँ पर टेन इनवर्स एक्स का अवकलन one upon one plus x square, यदि मैं डायरेक्ट आंसर कर दूं तो आई पावर ई पावर एक्स होगा और टेन इनवर्स एक्स होगा, यही आपका आंसर है। फार्मूला तो आपको पता है ना, फार्मूला पता है ना यहाँ पर कि यदि ई के पावर एक्स है और f x plus f dash x है, मतलब एफ एक्स का अवकलन एफ डैश एक्स इसमें उपस्थित है, तो डायरेक्ट आपको रख देना। क्लियर? तो डाउट क्लियर? इतना आसान तरीके से आप कर लेते हो और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन स्टूडेंट जिसको आप आसानी से कर सकते हो सारे क्वेश्चनों को। जैसे मैं एक क्वेश्चन देता हूं, इसका आपको एक लाइन पे आंसर देना है, ठीक है। क्या क्वेश्चन है कि ई के पावर एक्स है, ब्रैकेट में साइन एक्स है प्लस कॉस एक्स है, डी एक्स का मान बताइए। अब यहां पर आप कहोगे कि साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स है, बिल्कुल सही, लेकिन यदि कह दो कि कॉस एक्स का भी तो साइन एक्स है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि कॉस एक्स का अवकलन माइनस साइन एक्स है, इसलिए यहां पर माइनस साइन नहीं है, इसलिए अपन एफ एक्स किसको मानेंगे, एफ एक्स। मैं डायरेक्ट हल कर रहा हूं ना, एफ एक्स आपको साइन एक्स को मानना है। कारण क्यों स्टूडेंट? क्योंकि साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स है और कॉस एक्स का अवकलन माइनस साइन एक्स होता है, जबकि यहां पर माइनस साइन एक्स नहीं है। इसलिए यदि इसका आंसर की बात करूं तो आई बराबर आएगा ई की पावर एक्स साइन एक्स, बस सिंपल तरीका है। अब इस प्रकार क्वेश्चन तो बन ही जाएंगे इसमें, क्योंकि बिल्कुल सिंपल है। अब थोड़ा लॉजिकल क्वेश्चन देखते हैं जो कि थोड़ा सा हट के क्वेश्चन रहेगा, जिसमें पहले अरेंज करेंगे, अरेंज करने के बाद उसका हल करेंगे। तो ये रहा अगला क्वेश्चन आपके लिए, कितना है, e के power x two plus sine two x है upon two cos square x d x का मान निकालना है। तो हल करते हैं स्टार्ट। I equal इसको कितना मान के चलेंगे, ई की पावर एक्स कितना है two plus sine two x है, अपान में है टू कास स्क्वायर एक्स है ना डी एक्स है। चलिए इसको दोनों में अलग अलग भाग करेंगे, तो ई की पावर एक्स तो ई की पावर एक्स कर दें, टू प्लस यहाँ पर प्लस है two upon two cos square x, यहाँ पर कितना है sine two x upon two cos square x, फिर ब्रैकेट डी एक्स हो गया। दो से दो कैंसिल हो गया, कितना बचेगा ई पावर एक्स। अच्छा ये ऊपर जाएगा, ये ऊपर जाएगा तो हो जाएगा sec square x. अब साइन टू एक्स का भी फार्मूला होता है क्या, two sine x cos x होता है, और नीचे है आपका two cos square x bracket one d x. दो से दो कैंसिल, एक कास से कास कैंसिल हो गया, कितना हो गया ई के पावर एक्स, यहाँ पर सेक स्क्वायर एक्स है प्लस आपका हो गया टेन एक्स। क्यों? क्योंकि साइन बटे कास होता है टेन एक्स और डी एक्स। अब आप ही बताओ आंसर कितना होगा, तो आई बराबर हो जाएगा ई की पावर एक्स, टेन एक्स का अवकलन है सेक स्क्वायर एक्स, तो टेन एक्स कर दो, ठीक है ना। चूंकि यहाँ पर एफ एक्स बराबर कितना है, एफ एक्स बराबर टेन एक्स है। अब फार्मूला तो आपको पता हो गया ना भैया, फार्मूला तो आपको पता हो गया, ये फार्मूला है कि ई की पावर एक्स है, जिसका अवकलन हो उसी को रख दो आंसर में फटाफट। तो यहां पर हमने देखा कि टेन एक्स का अवकलन है, टेन एक्स का अवकलन उपस्थित है सेक स्क्वायर एक्स, तो सिंपल तरीके से आप लोग रख दिए, बिल्कुल सिंपल है। आशा और उम्मीद है कि बिल्कुल बन ही जाएगा, कुछ भी नहीं रहता, बस थोड़ा सा मैनेज करना है आपको और आसानी से हल कर देना है। अगला question sine x cos x minus one upon sine square x e power x. अब देखिए ई पावर एक्स जो पहला फार्मूला है उससे संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन कर रहे हैं, तो अब आशा और उम्मीद है कि ई पावर एक्स का जो आप पूरे क्वेश्चन आसानी से कर लोगे, ठीक। तो चलिए इसको अपन पहले अरेंज करेंगे, तो हल करते हैं, हल हल करेंगे तो आई बराबर मान के चलेंगे, आई बराबर कितना है, साइन एक्स है cos x minus one upon sine square x d x है, सॉरी ई पावर एक्स है यहाँ पे, ई पावर एक्स डी एक्स, ऐसा कर दो, ठीक। चलिए अब इसको क्या करेंगे, अरेंज करेंगे। तो पहले क्या करते हैं कि साइन एक्स है ना और कॉस एक्स है, इसमें भाग देते हैं साइन स्क्वायर एक्स का, फिर minus one upon sine square x का भाग देते हैं, और पूरे के बाद ई एक्स है और डी एक्स हो गया। एक साइन से साइन कट गया, ऊपर जाएगा तो कॉस बटे साइन का होता है सेक एक्स, सॉरी कॉस बटे साइन का होता है कॉट, कॉट एक्स, और ये ऊपर जाएगा तो कॉसेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, है ना, और ई पावर एक्स को इधर रख दो और डी एक्स कर दो। अच्छा अब किसका अवकलन कौन सा है ध्यान देना है, किसका अवकलन क्या है आप भी बताओ। तो यहाँ पर कॉट एक्स का है माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, तो यहाँ पर एफ एक्स यदि मैं कह दूं तो आप कहोगे कॉट एक्स होगा, और आंसर अब फार्मूला नहीं लिख रहा हूं हर एक में भैया, क्योंकि आपसे फार्मूला बनना चाहिए, एक पावर एक्स और कॉट एक्स, यही आपका क्या हो गया आंसर हो गया, ठीक है। तो उम्मीद है आपसे कि ऐसे क्वेश्चन तो आप सिंपल तरीके से कर ही सकते हो मेरे प्यारे भाइयों। इस क्वेश्चन को करिए, e की पावर x है x minus three upon x power four d x का मान। अब देखिए ये एक्सरसाइज के मतलब प्रश्नावली क्वेश्चन है, पहले एग्जाम्पल का अधिकांशतः मैं क्वेश्चन कराता हूँ क्योंकि एग्जाम्पल का बच्चों को टफ लगता है, लेकिन देखिए ये देखने को टफ है, कठिन दिख रहा है, लेकिन बहुत ईजी है सिंपल तरीके से। आप क्या करोगे, आई बराबर मानोगे ई की पावर एक्स है, है ना, x minus three upon x की पावर फोर डी एक्स करोगे, ऐसा करोगे, ये समाकलन है। फिर अपन क्या करेंगे, हर क्वेश्चन की बात इसको दोनों में डिवाइड करेंगे, यानी ई पावर एक्स हो गया और एक्स बटे x power four minus three upon x की पावर फोर, ठीक, ये डी एक्स हो गया। एक एक्स से एक्स कट जाएगा तो कितना बचेगा स्टूडेंट, ई की पावर एक्स, ठीक, फिर हो जाएगा कितना, एक बटे एक्स क्यूब माइनस तीन बटे एक्स घाते चार। अब आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि एफ एक्स बराबर आपका, एफ एक्स बराबर मैं आपसे कहता हूँ कि एक बटे एक्स क्यूब होगा। ये कैसे होगा, तो इसका अवकलन करके देख लो। अवकलन करके मैं आपको दिखा देता हूँ, डायरेक्ट नहीं करता हूँ, अवकलन करके दिखा देता हूँ, यही होगा। और यदि आपसे डायरेक्ट बन रहा है तो आप क्या करोगे, ई पावर एक्स करोगे और कितना करोगे, वन अपॉन एक्स क्यूब, यानी इसका जो आंसर है तो ई की पावर एक्स बटे एक्स क्यूब होगा। अच्छा, इसका मैं अवकलन करके दिखा रहा हूँ, अवकलन करके कि डी अपॉन डी एक्स एक बटे एक्स क्यूब यानी ऊपर जाकर माइनस तीन हो जाएगा। अच्छा, इसका अवकलन क्या होता है, माइनस तीन सामने आता है और माइनस तीन में एक और घटेगा, तो कुल मिलाकर माइनस तीन और तीन एक चार, नीचे जाएगा तो एक्स पावर फोर हो जाएगा। देख सकते हैं ये, ये आपको बता दिया। इसलिए डायरेक्ट करना, जब फार्मूले पढ़े हैं ना तो फार्मूले से डायरेक्ट करेंगे, डायरेक्ट फार्मूले का प्रयोग करेंगे, ज़्यादा है ना आपको हल नहीं करना, सीधा फार्मूले का प्रयोग करना है और सिंपल तरीके से हल करना है। इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन बहुत ही कम आते हैं, ध्यान रखना, पहली बात। दूसरी बात स्टूडेंट, इसको आपको मैं जैसे मेथड बता रहा हूं उसी मेथड से करना है, आपको दूसरा मेथड यूज नहीं करना है। अब जैसे क्वेश्चन आपको टफ दिखेंगे, जैसे देखिए एक क्वेश्चन है आपके लिए, ये समाकलन है और स्टूडेंट ई की पावर एक्स है, कॉट एक्स है। क्वेश्चन आपको टफ दिखेगा बट उसमें आपको ढूंढना पड़ेगा किसका अवकलन क्या है। ये आपका हो गया ये dx। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा भैया अब किसका अवकलन क्या है, डायरेक्ट तो दिया नहीं कि डायरेक्ट फार्मूला लगा दो, तो अपन इसका भी हल कर सकते हैं आसानी से, सिंपल तरीके से। तो आई बराबर कितना है, ई पावर एक्स है, कॉट एक्स है, प्लस लॉग कितना है, साइन एक्स। मैं पूरा आपको विधिवत समझाऊंगा, dx है। यहां पर अपन स्टूडेंट एफ एक्स जो है ना वो इसको मानेंगे, क्योंकि हम तो पढ़ाते हैं तो हमको पता है, लेकिन आपको नहीं पता, दोनों चेक कर लो। अच्छा कैसे चेक करोगे, इसका अवकलन करो एफ डैश एक्स का, तो डी अपॉन डी एक्स हो जाएगा और log sine x, dash dash का मतलब होता है एक बार अवकलन, ठीक। अब देखो लॉग टी का एक बटे टी मतलब एक बटे साइन एक्स, और साइन एक्स का पुनः कॉस एक्स, और फिर कॉस बटे साइन क्या कितना होता है, कॉट एक्स। अच्छा मतलब लॉग साइन एक्स का अवकलन आपके पास कॉट एक्स है, ठीक है। तो एफ एक्स इतना माना है, इसलिए जो आंसर होगा आई बराबर e to the power x हो जाएगा और लॉग हो जाएगा साइन एक्स हो जाएगा, सिंपल तरीके से। प्लस सी समाकलन नियतांक आप लगा सकते हो, सिंपल है, सिंपल है, कुछ भी टफ नहीं होता, बस आप लगाने की कोशिश करो, सिंपल तरीके से आप आसानी से इसको हल कर सकते हो।
इसी तरीके से एक और खतरनाक क्वेश्चन देखने जैसा, देखने में खतरनाक दिखेगा, तो ई पावर एक्स है ना, और यहाँ पर ई पावर टू लॉग और आपके पास क्वेश्चन है सेक एक्स है ना, और फिर यहाँ पर टेन एक्स। देखो देखने को खतरनाक लगता है लेकिन खतरनाक है नहीं, तो इसको अपन डायरेक्ट यदि करें तो इसको आई बराबर मान के चलेंगे, मानेंगे कि नहीं मानेंगे? जी हाँ। अब यहाँ पर कुछ चीजें तो आपको मैनेज करना पड़ेगा। ई की पावर एक्स है, इसको यदि लॉग में पावर में कर दें तो हो जाएगा ई की power log sec square x plus tan x. अब देखिए एक फार्मूला होता है स्टूडेंट, वो कौन सा फार्मूला होता है कि यदि मैं कह दूं कि ई की पावर एक्स में लॉग है, यहां पे लॉग है, तो इसको डायरेक्ट इसको हटाकर सेक स्क्वायर लिख दो, यही फार्मूला होता है। अब बताओ किसका अवकलन कौन सा है, किसका अवकलन कौन सा है, तो टेन एक्स का अवकलन है, तो यहां पर टेन एक्स रख दो प्लस सी समाकलन नियतांक, आंसर आ गया। देखो फार्मूले बेस्ड पर कितना आसान हो गया है ना, और पूरे क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे एक्सरसाइज और एग्जाम्पल के, जितने भी ई टू द पावर वाले हैं। तो आशा और उम्मीद है कि ये छोटा सा वीडियो है स्टूडेंट, लेकिन आपको पसंद आया होगा, और ये ट्रिक ही है, है ना, एक फार्मूला आप याद करो, है ना, कम से कम 25 से 30 क्वेश्चन तैयार करो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में स्टूडेंट, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।